हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल बिल्डिंग शिक्षा बाय अनीता चंद्रा में। आज हम करेंगे क्लास एट्थ का हिंदी का चैप्टर नंबर टू, लाख की चूड़ियाँ, जो लिखा हुआ है हमारे लेखक कामतान नास द्वारा। अब जब सबसे पहले इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले और पहले ये बता दें, जैसे हमने बात करी थी कि हमारे साहित्य की दो विधाएँ हैं, गद्य और पद्य। तो जो लाख की चूड़ियाँ हैं वो हमारे किस विधा में आती है? गद्य विधा में आती है। और एक यह एक कहानी है। क्या है एक कहानी? तो आपको पता होना चाहिए कि ये क्या है, हमारी एक कहानी है। तो बच्चा सबसे पहले हम देखते हैं लाख, लाख की चूड़ियाँ। अब मैं किसी बच्चे को सिंपली बोलूँ कि लाख का मतलब क्या है, तो बच्चों को लगेगा कि पैसों की बात कर रहे हैं कि एक लाख की चूड़ियाँ या दो लाख की चूड़ियाँ, है ना। तो ऐसा नहीं है। यहाँ लाख का मतलब है जैसे हमारे पास होता है ना, जैसे आ, सूत होता है, कांच होता है, है ना, लकड़ी होती है, इसी तरह लाख होता है जो एक पदार्थ होता है, ठीक है, जो क्या होता है, एक पदार्थ होता है। और जो जी पदार्थ है वो कीड़ों से उत्पन्न किया जाता है, मतलब लाखों कीड़ों को, लाखों कीड़ों से उत्पन्न किया जाता है और एक ठोस होता है। और जब इसको हम नरम करके किसी भी आकार में ढाल सकते हैं तो उसको बोलते हैं लाख, ठीक है। तो लाख की चूड़ियाँ मतलब चूड़ियाँ जैसे हमारी कांच की होती है वैसे ही हमारी लाख की चूड़ियाँ होती हैं। तो इस कहानी को शुरू करने से पहले मैं आपको इसकी एक मतलब ब्रीफली समरी बता देती हूँ ताकि आपको आसानी रहे इस कहानी को समझने में। तो बच्चा जो ये कहानी है ये एक बदलू की है। बदलू एक आदमी है जो गांव में रहता है और जो लेखक है, जो यहाँ पे लेखक है वो अपने मामा के गांव में जाता है रह, घूमने के लिए। हर छुट्टियों में, जैसे हम छुट्टियों में जाते हैं घूमने के लिए, तो वहाँ पे वो देखता है कि एक आदमी है, उसका नाम बदलू है। अब उसके मामा का गांव था तो उसको मामा बोलना चाहिए था, लेकिन वो उसको बदलू काका बोलता है क्योंकि बाकी गांव के बच्चे उसको क्या बोलते हैं, काका। अब उसका काम क्या है, वो उसको हमेशा देखता है कि नीम का पेड़ है, उसके नीचे वो बैठा रहता है और वहाँ पे वो चूड़ियाँ बनाता है, वो भी किसकी, लाख की चूड़ियाँ। अब लाख मैंने जैसे बताया आपको पदार्थ हैं, तो चूड़ियाँ बनाता है। अब उसके गांव में जितने भी लोग हैं, है ना, जितने भी लोग हैं सब उसकी मतलब औरतें हैं। तो चूड़ियाँ होता है बच्चा एक सुहाग का निशानी मानी जाती है, सुहाग की निशानी मानी जाती है। जो विवाहित जो स्त्रियाँ होती हैं वो अपने हाथों में पहनती हैं। तो इसमें क्या होता है, जब वो लेखक है दोबारा अपने मतलब मामा के गांव में जाता है, मतलब जब बड़ा हो जाता है दस साल बाद, तो देखता है कि अब वहाँ पे बदलू काम नहीं कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा है? क्योंकि अब लाख की जो चूड़ियाँ हैं उसकी जगह कांच की चूड़ियाँ आ गई है। तो इसमें मेन हमें ये बताने की कोशिश करी गई है लेखक ने कि मशीनी युग आने से एक आम ज़िंदगी, एक आम व्यक्ति का जीवन किस प्रकार हो जाता है, है ना। कि जैसे वो पहले लाख की चूड़ियाँ बनाता था तो हाथ से बनाता था, आजकल क्या हो गया, कांच की चूड़ियाँ आ गई, तब क्या हो गया है, मशीनी युग आ गया है। मतलब वक्त के साथ साथ क्या होता है, हमारा जो काम करने का, रोज़गार करने के तरीके हैं वो बदलते जा रहे हैं। जैसे अब आपने देखा होगा, पहले अगर आप अपने दादा नाना से पूछोगे तो जब वो बैंक जाते थे ना तो सारा काम उनको रजिस्टर में होता था, लेकिन आजकल क्या होता है, सारा काम कंप्यूटर पे होता है ना, अकाउंट में पैसे डालने हैं और आजकल तो हम मोबाइल से ही पैसे डाल देते हैं। तो कहानी का मेन जो मकसद है, हमें लेखक ने जो दिया है वो क्या है कि वक्त के साथ साथ क्या होता है, काम करने के तरीके, रोज़गार के अवसर ये बदलते जा रहे हैं और जो नया मशीनी युग आ रहा है उसने ना जाने कितने लोगों के रोज़गार छीन लिए हैं। ठीक है, तो ये स्टोरी है, चलो स्टार्ट करते हैं। लिखा, सारे गांव में बदलू मुझे सबसे अच्छा आदमी लगता था। अब ये कौन बोल रहा है, ये लेखक बोल रहे हैं कि सारा गांव था उसमें सबसे अच्छा आदमी कौन था, बदलू था, क्योंकि वह मुझे सुंदर सुंदर लाख की गोलियां बनाकर देता था। अब लाख की गोलियां मतलब जैसे लाख की चूड़ियाँ थी, ऐसी छोटे छोटे गोलियां बना के और उन पर रंग कर देता था और किसको दे देता था, लेखक को दे देता था। मुझे अपने मामा के गांव जाने का सबसे बड़ा चाव यही था कि जब मैं वहां से लौटता था तो मेरे पास ढेर सारी गोलियां होती थी, रंग बिरंगी गोलियां जो किसी भी बच्चे का मन मोह लेती थी। अब जब आप जब इस चैप्टर को पढ़ो तो ध्यान से पढ़ना, क्योंकि आपके पेपर में एमसीक्यू मतलब वन वन मार्क्स के क्वेश्चन यहीं से पूछ लेते हैं, है ना। तो कौन देता था, क्या देता था, कैसी होती थी, वो कलर कैसा था, ये सब पूछ सकते हैं आपसे, ठीक है। तो मतलब गोलियां इतनी अच्छी होती थी कि कोई भी बच्चा देखे तो उनका मन आ जाता था उस पर कि वाह कितनी अच्छी है ये, है ना। वैसे तो मेरे मामा के गांव होने के कारण मुझे बदलू को बदलू मामा कहना चाहिए था। अब होता है ना, जब हम अपने नाना नानी के यहाँ जाते हैं तो हम जितने भी मतलब होते हैं उनको हम मामा बोलते हैं, हम, हम मामी बोलते हैं, नाना बोलते हैं, दादी बोल देते हैं ना। और जब हम दादा के यहाँ पे जाते हैं तो चाचा बुआ बोल देते हैं। इसीलिए बोल रहे हैं कि मैं अपने मामा के गांव जाता था, इसलिए मुझे जो बदलू था उसको मामा कहना चाहिए था, बट मैं उसको क्या बोलता था, बदलू काका। जैसे कि गांव के सभी बच्चे उसे कहा करते थे। बदलू का मकान कुछ ऊंचे पर बना था। मकान के सामने बड़ा बड़ा सा सहन था जिसपे एक पुराना नीम का वृक्ष लगा था। अभी क्वेश्चन आता आ जाता है कि उसके जो आ, कौन सा पेड़ लगा, तो नीम का पेड़ लगा था। उसी के नीचे बैठकर बदलू अपना काम किया करता था। बगल में मतलब साथ में ही भट्टी दहकती थी जिसमें वह लाख पिघलाया करता था। मैंने बताया था आपको, जो लाख होता है वह एक ठोस पदार्थ होता है, उसको पिघलाकर फिर आकार दिया जाता है ना। सामने एक लकड़ी की चौखट पड़ी रहती थी जिस पर लाख के मुलायम होने पर उसे सलाख सलाख के समान पतला करके चूड़ी का आकार देता था। तो जैसे चूड़ियाँ बनाते हैं, है ना, चूड़ी, अब जैसा मैं आपको बोलूँ मिठाई वाले को क्या बोलते हैं, जो मिठाई बनाता है उसको मिठाई वाला, है ना, तो कपड़े धोने वाले को धोबी, ऐसे ही जो चूड़ी बनाता है उसको मनिहारी बोलते हैं ना, मनिहार बोलते हैं। तो ये भी आपको क्वेश्चन पूछ सकते हैं।
लिखा चूड़ी का आकार देता था। पास में चार छह विभिन्न आकार की बेलननुमा मुगेरियाँ रखी जाती थी। अब मुगेरे क्या होते हैं, जो उसके हाथ में आप देख रहे हो ना, जिसमें चार चूड़ियाँ लगी, उसको मुगेरिया बोलते हैं। अब ये कैसा होता है, आगे से थोड़ा मोटा, पीछे ज़्यादा था पतला। मतलब इसमें क्या करता था वो, हर शेप की चूड़ियाँ बना सकता था। मतलब अब हर किसी का हाथ तो एक जैसा नहीं होता ना, किसी का मोटा किसी का पतला, तो ऐसी चूड़ियाँ बनाता था। लाख की चूड़ी का आकार देकर वह उन्हें मुगेरिए पर चढ़ाकर गोल और चिकना बनाता और एक एक करके पूरे हाथ की चूड़ियाँ बना चुक चुकने के पश्चात वह उन पर रंग करता था। मतलब पहले चूड़ियाँ बना लेता था, उसके बाद वह उन पर रंग करता था। बदलू ये कार्य सदा ही एक मचिए पर बैठ बैठ कर किया। अब मचिया क्या है, जिस पर ये बैठा है, देखो एक छोटी सी मतलब चौक होती है उस पर, उस पर बैठ के, तो उसको क्या बोला इन्होंने, मचिया, है ना। तो आपको ये थोड़े से जो शब्द है ना उनको ध्यान में रखना है कि किसको क्या बोला, जैसे मुगेरिया क्या है, मचिया क्या है, है ना। जो बहुत ही पुरानी थी, बगल में ही उसका एक हुक्का रखा रहता था जिसे वह बीच बीच में पीता रहता था। अब गांव के लोगों की तो आदत होती है। गांव में मेरा दोपहर का समय अधिकतर बदलू के पास बीतता। मतलब वो जाता इसलिए था कि उसको छोटी छोटी गोलियां मिल जाएंगी, तो वो अपना ज़्यादा से ज़्यादा टाइम बदलू के पास ही बिताता था। वह मुझे लला कहा करता था। क्या बोलता था, लला। तो ये आपसे पूछ सकते हैं कि वो किस क्या बोलता था उसको, मतलब बदलू लेखक को क्या कहकर बुलाता था, तो लला कहकर। वह मेरे पहुंचते ही मेरे लिए तुरंत एक मछिया मंगा देता था, मतलब बैठने के लिए उसको दे देता था। मैं घंटों बैठे बैठे उसे इस प्रकार चूड़ियाँ बनाते देखता रहता। लगभग रोज़ ही वह चार छः जोड़ी चूड़ियाँ बनाता। मतलब उसकी इतनी स्पीड हो चुकी थी कि वो दिन में चार छः जोड़ी चूड़ियाँ बना देता था। पूरा जोड़ा बना लेने के बाद वह उसे बेलन पर चढ़ाकर कुछ क्षण चुपचाप देखता रहता, मानो वह बेलन ना होकर किसी नववधू की कलाई हो, है ना। मतलब चूड़ियाँ हम ज़्यादातर किसके हाथों में अच्छी लगती है, जिनके अभी जस्ट मैरिज होती है उनके, है ना। तो उसको वही उसको फील होता था कि हाँ ये बेलन के ऊपर नहीं किसी किसी की क्या कलाई पे लगी हुई है। बदलू मनिहार था। मनिहार मतलब जो चूड़ियाँ बनाता है ना। ये आपसे क्वेश्चन पूछ लेंगे, जो चूड़ी बनाता हो मनिहार। अब चूड़ियाँ बनाना उसका पैतृक पैसा था। अब ये पैतृक का मतलब क्या होता है, अब पैतृक का मतलब होता है जैसे जो काम मेरे पापा कर रहे हैं वही काम मैं करूं। अब जैसे बदलू के जो फादर होंगे या दादा होंगे वो भी चूड़ियाँ बनाने का काम करते थे, तो बदलू भी क्या करता था, चूड़ियाँ बनाने, तो उसको बोलते हैं पैतृक पैसा। और वास्तव में वह बहुत ही सुंदर चूड़ियाँ बनाता था। उसकी बनाई हुई चूड़ियों की खपत भी बहुत थी। खपत मतलब जितने मतलब जितनी वो बनाता था उतनी उसकी डिमांड हो जाती थी कि हाँ हमें भी चूड़ी चाहिए, हमें भी चूड़ी चाहिए। तो गांव की सारी स्त्रियां जो थी उसकी चूड़ियाँ पहनती थीं। उस गांव में तो सभी स्त्रियां उसकी बनाई हुई चूड़ियाँ पहनती ही थीं, आसपास के गांव के लोग भी उससे चूड़ियाँ ले जाते थे। मतलब उसके गांव की औरतें तो पहनती थी, जो आसपास जितने गांव थे वो भी उससे चूड़ियाँ ले जाया करते थे। परंतु वह कभी भी चूड़ियों को पैसों में बेचता ना था। अब देखो क्वेश्चन आता है ना माइंड में कि वो पैसों में नहीं देता था, वो क्या करता था, बस बच्चा वस्तु विनिमय होता है। वस्तु विनिमय क्या होता है, जिसको इंग्लिश में बार्टर सिस्टम कहते हैं। आप इसको इकोनॉमिक्स में बहुत अच्छे से पढ़ोगे अगर नाइन्थ टेंथ में।
तो वस्तु विनिमय का क्या होता है कि जैसे मुझे मुझे अपनी चूड़ियाँ, जैसे बदलू की जगह मैं हूँ, मुझे अपनी चूड़ियाँ बेचनी है ना किसी को, लेकिन सामने वाले के पास ऐसी चीज़ होनी चाहिए जिसको मैं ख़रीदना भी चाहता हूँ। जैसे मुझे अनाज की ज़रूरत है और सामने वाले को चूड़ी की ज़रूरत है, तो वो क्या करेगा, मुझसे चूड़ियाँ ले जाएगा और मैं उसका अनाज ले लूँगी। पैसे नहीं लिए मैंने, मतलब एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु को लेना, उसको कहलाता है वस्तु विनिमय। ठीक है, तो उसका अभी तक वस्तु विनिमय का तरीका था और लोग अनाज के बदले उसे चूड़ियाँ ले जाते थे। शायद आप अपने मम्मी पापा से पूछोगे तो उस टाइम यही होता था कि अगर कोई आइसक्रीम वाला आता था तो हम क्या करते थे, उसको अनाज देते थे और उससे आइसक्रीम ले लिया करते थे, है ना। तो गेहूँ, चावल, इन सब में भी हमें चीज़ें मिल जाती थी। चूड़ियाँ ले जाते थे। बदलू स्वभाव में बहुत सीधा था। अगर उसका कैरेक्टर आ गया लिखने के लिए तो आप लिखोगे कि बहुत सीधा था, ईमानदार था, मेहनती था, है ना। मैंने कभी भी उसे किसी से झगड़ते नहीं देखा, मतलब कभी भी लड़ाई झगड़ा करते देखा ही नहीं लेखक ने कि बदलू किसी से लड़ाई झगड़ा कर रहा है पैसों को लेकर या किसी और चीज़ को लेकर, है ना। हाँ, शादी विवाह के अवसरों पर वह अवश्य जिद पकड़ जाता था। जीवन भर चाहे उसे कोई उससे मुफ्त चूड़ियाँ ले जाए, परंतु विवाह के अवसर पर वह सारी कसर निकाल लेता था। मतलब वैसे नॉर्मली अगर उससे कोई चूड़ी मांगे तो वो फ्री में भी दे देता था, लेकिन जैसे शादी विवाह होते थे ना तो मांगते हैं कि शगुन के तौर पे दे दो, तो जो उसका जो मन होता था वो मांग लेता था उनसे। आखिर सुहाग के जोड़े का महत्व भी और होता है ना, मतलब बोलते हैं ना सुहाग की रस्म में ये वो। मुझे याद है मेरे मामा के यहाँ किसी लड़की के विवाह पर जरा सी किसी बात पर बिगड़ गया था और फिर उसको मनाने में लोहे लग गए थे, मतलब बहुत टाइम लग गया था। विवाह में इसी जोड़े का मूल्य इतना बढ़ जाता है कि उसके लिए घरवाली को सारे वस्त्र मिलते हैं, ढेरों अनाज मिलता है, उसको अपने लिए पगड़ी मिलती है और रुपए जो मिलते हैं सोलह, मतलब इतना सारा सामान मिलता है ना कि देखो क्या बोल रहे हैं, उसके घरवाली के लिए सारे वस्त्र, मतलब उसकी मतलब वाइफ थी उसको कपड़े, बच्चों को अनाज, है ना, मतलब बच्चों के लिए कपड़े, उसको अनाज, पगड़ी और रुपए अलग से। तो शादी के टाइम उसकी मतलब ज़्यादा कमाई होती थी, ऐसा हम बोल सकते हैं, है ना। यदि संसार में बदलू को किसी बात से चिढ़ थी तो वह थी कांच की चूड़ियों से। तो पेपर में क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि बदलू को किससे चिढ़ थी, तो हमारा आंसर क्या होगा, कांच की चूड़ियों से। और क्यों थी वो भी हम पढ़ लेते हैं। यदि किसी भी स्त्री के हाथों में कांच की चूड़ियाँ दिख जाती तो वह अंदर ही अंदर कुड़ उठता और कभी-कभी तो दो चार बातें भी सुना देता। आप देखो चिढ़ क्यों थी उसको, क्योंकि उसको तो लाख की चूड़ियाँ बनाता था, है ना, और कांच की चूड़ियाँ आ जाती तो क्या होता, उसका काम ठप पड़ जाता। तो वो उस अपनी बात को सही करने के लिए दो चार उसको बातें सुना देता था। मुझसे तो वह घंटों बातें किया करता था, कभी मेरी पढ़ाई के बारे में पूछता, कभी मेरे घर के बारे में, और कभी यूं ही शहर के जीवन के बारे में, मतलब इधर उधर की बातें, मतलब हो जाता है हम किसी से बातचीत करते तो हम बातें पूछ लेते तो वह भी पूछ लिया करता था। मैं उससे कहता कि शहर में सब कांच की चूड़ियाँ पहनते हैं और वह उत्तर देता शहर की बात और है लला। मतलब वो बोलता था आ, मतलब जो लेखक था वो बोलता है बदलू काका शहर में तो सारी कांच की चूड़ियाँ पहनते हैं। तो वो क्या बोलता है शहर की तो बात ही कुछ और है, वहाँ तो सभी कुछ सभी कुछ होता है। वहाँ तो औरतें अपने मर्द का हाथ, मर्द मतलब अपने पति का हाथ पकड़कर समूह में घूमती हैं और उनकी कलाई नाजुक होती है, ना लाख की चूड़ियाँ पहने तो मोच ना आ जाए। मतलब अपनी बात सही ठहरा है कि शहर में तो क्या होता है सब कुछ होता है, है ना। कभी कभी बदलू मेरी अच्छी खासी खातिर भी करता था। अब खातिर का मतलब क्या होता है, जैसे हमारे घर पे कोई मेहमान आते हैं, हम उनको चाय नाश्ता ठंडा गर्म जो भी देते हैं, तो उसका मतलब क्या है, उनकी खातिरदारी कर रही है ना। जिन दिनों उनकी गाय के दूध मतलब उसकी गाय के दूध होता, वह सदा मेरे लिए मलाई बचा कर रखता और आम की फसल में तो मैं रोज़ ही उनके यहाँ दो चार आम खा आता। मतलब उनकी गाय भी थी और उसके आम की फसल भी होती थी, तो वो वहाँ पे खा आता था। परंतु इन सब बातों के अतिरिक्त जिस कारण वह मुझसे अच्छा लगता था लगता था कि लगभग रोज़ ही वह मेरे लिए दो गोलियाँ बना देता था। मतलब सबसे बड़ी बात तो ये थी कि उसको खेलने के लिए दो गोलियाँ उसको ज़रूर बना के देता था, इसलिए उसको ज़्यादा अच्छा लगता था। मैं बद बहुधा हर गर्मी की छुट्टी में अपने मामा के यहाँ चला आता था। मतलब होता है ना गर्मी की छुट्टी में हमें जहाँ ज़्यादा अच्छा लगता है हम वहीं चले जाते हैं। और एक आध महीने वहाँ रहकर स्कूल खुलने के समय तक वापस आ जाता और जैसे स्कूल की छुट्टियाँ ख़त्म होती वापस अपने शहर आ जाता। परंतु दो तीन बार मैं अपने मामा के यहाँ गया हूँगा, तभी मेरे पिता की एक दूर के शहर में बदली हो गई। अब मतलब एक दो बार वो गया, बदलू काका से मिला, उसकी अच्छी दोस्ती हो गई, लेकिन कुछ टाइम बाद क्या हुआ, उसके पिताजी का तबादला हो गया कहीं और, और एक लंबी अवधि तक मैं मामा के गांव ना जा सका। तब लगभग आठ दस वर्षों के बाद जब मैं वहाँ गया तो इतना बड़ा हो चुका था कि लाख की गोलियों में मेरी रुचि नहीं रह गई। अब ये होता है कि जो हम छोटे होते हैं तो हमारा इंटरेस्ट कहीं और होता है, जैसे जैसे हम बड़े जाते हैं हमारी उन चीज़ों में इंटरेस्ट नहीं रहता, वो सिर्फ हमारी यादों में रह जाते हैं, है ना। अतः गाँव में होते हुए भी कई दिनों तक मुझे बदलू का ध्यान ना आया। मतलब आप सोचो वो मतलब आठ दस साल का बच्चा था और दस साल बाद दोबारा जा रहा है तो मतलब बीस साल का हो गया, तो उसका रुझान उसकी तरफ था ही नहीं बिल्कुल भी, ना बदलू की तरह ना उसकी कांच की चूड़ियों की तरफ। इस बीच मैंने देखा कि गांव में लगभग सभी स्त्रियां कांच की चूड़ियां पहनी हैं। बिरले ही हाथों में मैंने लाख की चूड़ियां देखी, बिरले मतलब कुछ ही लोगों के हाथों में। तब एक दिन सहसा मुझे बदलू का ध्यान हो गया। हो जाता है ना कई बात को हम देख के याद हो जाती है वही चीज़ें। बात यह हुई कि बरसात में मेरे मामा की छोटी लड़की आंगन में फिसल कर गिर गई और उसके हाथ की कांच की चूड़ी टूटकर उसकी कलाई में घुस गई। मतलब ये हुआ था ना, बोल रहे थे चोट लग जाएगी ये वो, तो उसे याद आ गया सडनली कि हाँ ऐसा भी हुआ था। उससे खून बहने लगा। मेरे मामा उस समय घर पर ना थे, मुझे ही उसकी मरहम पट्टी करनी पड़ी। मतलब बता रहा है जैसे उसको वो चीज़ रिमाइंड हुई कि हाँ बदलू भी कोई था, लाख की चूड़ियाँ भी कोई बनाता था, है ना। तभी सहसा मुझे बदलू का ध्यान हो आया और मैंने सोचा उससे मिल आऊँ। मतलब अभी भी वो उसको बदलू काका ही बोलता था।
अतः शाम को मैं घूमते घूमते उसके घर चला गया। बदलू वहीं चबूतरे पर नीम के पेड़ के नीचे खाट पर लेटा। अब चबूतरा क्या होता है बच्चा? पेड़ होता है, पेड़ के आसपास हम मिट्टी बिछा देते हैं तो जो ऊंचा ऊंचा हिस्सा बन जाता है उसको चबूतरा बोलते हैं। और नीम का पेड़ वो अभी भी था और वह खाट मतलब चारपाई डाल के लेटा हुआ था। नमस्ते बदलू काका, मैंने कहा, मतलब लेखक ने उसको नमस्ते बोला। नमस्ते भैया, उसने मेरी नमस्ते का उत्तर दिया और उठकर खाट पर बैठे। हो जाता है ना कि हाँ चलो कोई मेहमान आया या कौन है देख लें, तो उठ के वो बैठ गया। परंतु उसने मुझे पहचाना नहीं। अब देखो इतने दस साल बाद गया तो कौन किसको पहचानेगा, है ना। और देर तक मेरी ओर निहारता रहा। मैं हूँ जनार्दन। अब देखो यहाँ पर नाम आ जाएगा, है ना, कि कौन था जो बच्चा था, उसका नाम था जनार्दन। बोलता है मैं हूँ जनार्दन काका, आपके पास से गोलियाँ बनवा ले जाता था। तो वो उसको याद दिलाता है कि मैं वही बच्चा हूँ जो आपसे गोलियाँ बनवा ले जाता था। मैंने अपना परिचय दिया। बदलू फिर भी चुप रहा, मानो वह एक स्मृति पटल पर अतीत के चित्र उतार रहा हो। मतलब वो याद कर रहा है कि कौन बच्चा था जिसको मैं गोलियाँ बनाकर देता था, है ना। और तब वह एकदम बोल पड़ा, आओ आओ लला बैठो। अब उसको याद आ गया कि मैं इसको लला बोलता था। बहुत दिन बाद गांव आए। अब पूछ ही लेते हैं जब इतने दिनों बाद नहीं आए तो बहुत दिन बाद गांव आए हो। हाँ इधर आना ही नहीं हो सका काका, मैंने चारपाई पे बैठते हुए उत्तर दिया। कुछ देर फिर शांति रही। मैंने उधर उधर दृष्टि दौड़ाई क्योंकि वो तो देखना चाहता था कि लाख के चूड़े बनाते हैं या नहीं बनाते हैं। ना तो मुझे उनकी मचिया ही नजर आई, मतलब मचिया मतलब जिस पे वो बैठता था, और ना ही उनकी भट्टी। आजकल काम नहीं करते काका, मैंने पूछा। मतलब उसने पूछ लिया कि आजकल काम नहीं करते हो क्या? नहीं लला, काम तो कई साल से बंद है। उसने बोला कि काम तो मेरा कई सालों से बंद है। मेरी बनाई हुई चूड़ियाँ कोई पूछे तब तो, मतलब यही होता है ना, हम कोई चीज़ तभी बनाएंगे जब उसकी डिमांड हो, अब उसकी डिमांड ही नहीं है। गांव-गांव में कांच का प्रसार हो गया है, प्रचार हो गया है, मतलब फैल गई है वो चीज़ें। वह बहुत देर चुप रहा, फिर बोला, मशीन युग है ना ये लला। अब उसने बोल दिया कि मशीनों के आने से ऐसा हुआ है, आजकल सब काम मशीनों से होता है। अब बोल रहे हैं मशीन के आने से सारे काम होते हैं, खेत भी मशीनों से जोते जाते हैं। फिर जो सुंदरता कांच की चूड़ियों में और लाख की चूड़ियों में कहाँ, अब मतलब यही होता है जो मशीनें होती हैं उनसे जल्दी जल्दी काम हो जाता है और हाथों से तो जल्दी काम नहीं हो पाता, और जो फिनिशिंग हम मशीन से ला सकते हैं वो हाथों में नहीं आती, तो वही बता रहा है। लेकिन कांच बड़ा खतरनाक होता है, बड़ी जल्दी टूट जाता है, मैंने कहा। मतलब उसने यही कहा जनार्दन ने कि जो कांच है वो तो बहुत खतरनाक होता है, क्योंकि अभी उसकी जो मामा की लड़की थी उसके हाथ में चोट लग गई थी। नाजुक तो फिर भी होता है लला, कहते कहते उसे खांसी आ गई और वह देर तक खांसता रहा। मतलब उसको ऐसी मतलब उम्र हो चुकी थी, उसको मौसम बदलता रहता है तो उसको खांसी आ गई। मुझे लगा उसे दमा है, मतलब उसे लगा कि उसे दमा की बीमारी है। अवस्था के साथ साथ उसका शरीर ढल चुका था, मतलब जैसे जैसे टाइम हो गया था वो बूढ़ा हो चला था। उसके हाथों और माथों पे नसें उभर आई थी। हो जाता है बूढ़े लोगों के थोड़ी उम्र हो जाती है तो उनकी जो अंदर की नसें होती हैं, मतलब है ना, मसल्स वगैरह होते हैं, बाहर दिखने लग जाती है, ऐसा कुछ।
जाने कैसे उसकी शंका भांप ली और बोला, दमा नहीं है मुझे, फसली खांसी है। फसली खांसी का मतलब मौसम बदल रहा है, इसीलिए जो सर्द गर्म हो गया उसकी खांसी है। ये महीने दो महीने में आ रही है, दस पंद्रह दिन में ठीक हो जाएगी। मैं चुप रहा, मुझे लगा उसके अंदर कोई बड़ा, बहुत बड़ी व्यथा छिपी है। मैं देर तक सोचता रहा कि मशीन युग ने कितने हाथ काट दिए। अब मशीन, ये देखो मुहावरा हो गया हमारा, हाथ काटना, है ना। तो हाथ काटने का मतलब ये नहीं हाथ काट दिया, हाथ काटने का मतलब है बेरोज़गार हो गए हैं कि पहले जो लोग काम करते थे हाथों से, अब मशीन युग आ गया तो उनका काम तो ठप पड़ गया। तो यहाँ पर है मशीनों ने कितने हाथ काट दिए। कुछ देर फिर शांति बनी रही और जो मुझे अच्छी नहीं लगी, मतलब एक था ना कि बात करते रहते थे, फिर वो अच्छी नहीं लगी, शांति की शांति बनी हुई है। आम की फसल कब अब कैसी है काका, उसने पूछ ले बीच में, आम की फसल कैसी है। कुछ देर पश्चात मैंने बात का विषय बदलते हुए पूछा। अच्छी है लला, बहुत अच्छी है, उसने कहकर सॉरी लहकर उत्तर दिया और अंदर अपनी बेटी को आवाज़ दी, अरे रज्जो, लला के लिए आम तो ले आ, है ना। तो उसने आवाज़ दी कि उसकी बेटे के लिए क्या, उन लला के लिए क्या लेके आओ, आम लेके आओ। पूछ सकते हैं कि जो बदलू था उसकी बेटी का नाम क्या था और उसने उसको क्या कहा, तो रज्जो था, उसने क्या कहा था कि लला के लिए आम ले आओ। फिर मेरी और मुखातिब होकर बोला, माफ़ करना लला, तुम्हें आम खिलाना भूल गया था, क्योंकि उसने आम की फसल ही इसको याद आ गई कि मैं तो इसको आम भी खिलाता था। नहीं नहीं काका, आम तो इस साल बहुत खाए हैं। वाह वाह, बिना आम खिलाए कैसे जाने दूंगा तुमको, बदलू ने कहा। मैं चुप हो गया, मुझे वह दिन याद आ गए जब मेरे लिए मलाई बचाकर रख, लेकिन उसको तो वो मलाई याद आ रही थी। गाय तो अच्छी है ना काका, मैंने पूछा। गाय कहाँ है लला, दो साल हुए बेच दी, कहाँ से खिलाता। अब देखो मतलब यहाँ पे उसकी व्यवस्था को बता रहे हैं, उसकी तकलीफ़ को बता रहे हैं कि जब वो काम करता था तो गाय को खिलाने के लिए उस पे, उसके पास सब कुछ था, लेकिन अब जब कुछ नहीं था तो उसने उसको बेच दिया। इतने में रज्जो उसकी बेटी अंदर से एक डलिया में ढेर से आम ले, डलिया मतलब जिसमें आम रखते हैं टोकरी से, उसमें। ये तो बहुत है काका, इतने खा कहाँ खा पाऊँगा, मैंने कहा। मतलब उन आम को देख के उसने बोला इतने तो बहुत सारे आम हैं, इतने तो कहाँ खा पाऊँगा। वाह वाह, वह हंस पड़ा। शहरी ठहरे ना, उसने जवाब दिया, शहरी ठहरे ना, शहर में लोग क्या बोलते हैं, थोड़ा सा खाते हैं पेट भर जाता है। मैं तुम्हारी उम्र का था तो इससे चौगुने आम खाकर एक वक्त में खा, मतलब एक, एक टाइम में इससे ज़्यादा चार गुने आम खा जाता था, बदलू ने कहा। आप लोगों की बात और है, मैंने उत्तर दिया। अच्छा बेटी, लला को चार पांच आम छांट कर दो, सिंदूरी वाले देना। आप सिंदूरी वाले क्या होते हैं, ऊपर से मतलब येलो से होते हैं, नीचे से आके थोड़े ग्रीन से होते हैं, उनको बोलते हैं सिंदूरी वाले आम। देखो लला कैसे हैं, इसी साल ये पेड़ तैयार हुआ है।
रज्जो ने चार पांच आम अंजुली में लेकर मेरी ओर बढ़ा दिए, मतलब हाथ में लेके दे दिए। आम लेने के लिए मैंने हाथ बढ़ाया तो मेरी निगाह एक क्षण के लिए उसके हाथों पे ठिठक गई। मतलब जैसे उसने हाथों से आम ले रहा था, उसके हाथों पे आ गई। गोरी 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 कलाइयों पर लाख की चूड़ियाँ बहुत ही फब रही थी। अब फब का मतलब क्या है? बहुत अच्छी लग रही थी, बहुत सुंदर लग रही थी। बदलू ने मेरी दृष्टि देख ली और बोल पड़ा, यही आखिरी जोड़ा बनाया था ज़मींदार साहब की बेटी के विवाह पर। दस आने मुझे, दस आने पैसे मुझको दे रहे थे, मैंने जोड़ा नहीं दिया, कहा शहर से ले आओ। मतलब इतनी अच्छी चूड़ियाँ बनाई थी, लेकिन वो फिर भी दस आने दे रहा था, तो मैंने बोल दिया मैं नहीं दूंगा, तुम शहर से ले आओ। मैंने आम ले लिए और खाकर थोड़ी देर के पश्चात चला आया। मुझे प्रसन्नता हुई कि बदलू ने हार कर भी हार नहीं मानी है। उसका व्यक्तित्व कांच की चूड़ियों जैसा ना था जो आसानी से टूट जाए। मतलब वो अभी भी इतना सब कुछ होते हुए भी वो अपनी लाख की चूड़ियों की ही तारीफ़ कर रहा है कि लाख की चूड़ियाँ बहुत अच्छी हैं। तो बच्चा यहाँ कहानी से हमें क्या शिक्षा मिल रही है, अगर आपको क्वेश्चन आता है तो कहानी में हमें बताने की कोशिश की है कि कितनी भी मुसीबतें क्यों ना आ जाए, हमें जो अपना साहस है, जो अपना व्यक्तित्व है वो नहीं छोड़ना चाहिए, है ना। कई बार हमारे पे इतनी प्रॉब्लम आ जाती है, फिर हम ये सोचते हैं अब हम दूसरों की मदद करेंगे ही नहीं, लेकिन आपका जो व्यक्तित्व है मदद करने का, आपको वह ज़रूर करना चाहिए, उसे नहीं छोड़ना चाहिए। और यहाँ पे हमें एक और बात बोल रहे हैं कि जो लोग गांव में पहले अपने हाथों से काम किया करते थे, अब जब मशीनी युग आ गया है तो लोगों के क्या हो गए हैं, जैसे उन्होंने बोला हाथ कट गया, तो हाथ कटने का मतलब है रोज़गार छिन गए हैं। तो यहाँ हमें ग्रामीण वेशभूषा भी देखने को मिलती है, ग्रामीण वातावरण भी देखने को मिलता है। तो ये आपकी कहानी थी लाख की चूड़ियाँ, और लाख कोई पैसे से रिलेट नहीं है, लाख एक पदार्थ है, ठीक है। Thank you सब। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और आपको हमारे चैनल पे मैथ, इंग्लिश, साइंस सब कुछ आपको मिल जाएगा। Thank you so much.